सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अपने घरों पर बिल्कुल ठीक ठाक से होंगे। दोस्तों आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं। बहुत सारे लोग मैसेज कर रहे थे, आज ये वीडियो मुझको बनानी पड़ी कि जब भी हम यूरोप के लिए सबमिशन करते हैं Embassy में तो हमसे क्या-क्या सवाल पूछे जा सकते हैं, या फिर अगर हमारे पास कॉल आती है Embassy से सबमिशन के बाद तो हमसे क्या-क्या सवाल पूछे जाएंगे। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई, बिल्कुल भी स्किप मत करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो के लिए। देर ना करते शुरू करते हैं आज की वीडियो।
ਆਓ ਦਿਲ ਦਾ ਨੀ ਮਾੜਾ।
दोस्तों ये जितने भी मैं सवाल आज लेकर आया हूँ या जो भी मैं आज को आज आपको बताऊंगा, ये जितने भी हमारे Telegram group में जितने भी 2000 मेंबर हैं उनमें से कुछ लोग जो अभी-अभी गल्फ से या इंडिया से यूरोप गए हैं, कोई Poland, Hungary, Lithuania, Latvia, Estonia, तो उन सब से बात करके उनके, अ, एक्सपीरियंस के आधार पर मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ और, और ये वही क्वेश्चन है जो अधिकतर Embassy में पूछे जाते हैं। दोस्तों सबसे पहले जो मेरा क्वेश्चन है वो ये है, on which type of visa are you going to Europe, यानी आप किस वीजे पर यूरोप जा रहे हैं। और इसी को दूसरे तरीके से पूछ सकता है, what are you going to do in Europe, आप यूरोप क्या करने जा रहे हो मेरे भाई। तब आपने उसको ये बताना है कि भाई मैं प्रोफेशनल ट्रेलर ड्राइवर हूँ, मैं वहाँ पर काम करने के लिए जा रहा हूँ, वर्क परमिट पर जा रहा हूँ, यानी कि यूरोप में मैं काम करने के लिए जा रहा हूँ। ठीक है, तो कई बार क्या होता है कि हम इंडिया में अब लोग पूछते हैं कि वहाँ पर इंग्लिश में interview होता है कि हिंदी में होता है, तो दोस्तों ये डिपेंड होता है। अब जैसे मैं दिल्ली में गया था, दिल्ली में मैंने सबमिशन की थी और मेरे जो भाई थे वो कह रहे थे कि जैसे हमने सबमिशन करी तो वहाँ सब इंडियंस होते हैं, तो आप चाहे तो हिंदी में भी वहाँ interview दे सकते हैं, ठीक है, हिंदी में बोल सकते हैं। अगर वो इंग्लिश में पूछ रहा है तो आप हिंदी में बोल सकते हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी आपको इंग्लिश आनी चाहिए। मैं तो ये कहूँगा कि आप जितनी हो सके उतनी इंग्लिश में तैयारी करें। ठीक है, बढ़ते हैं दूसरे सवाल की ओर। What profession are you applying for, आप किस प्रोफेशन में जा रहे हो। तो आप कह सकते हो I am a professional truck driver और मैं ट्रक ड्राइवर के प्रोफेशन में जा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, जितना ज़रूरी है उतना बोलें, ज़्यादा फालतू मत बोलें। उसके बाद what did you choose this country to work, आपने ये कंट्री क्यों चूज़ की वर्क के लिए। आप कह सकते हो कि भैया हम गल्फ़ में, अगर आप गल्फ़ का एक्सपीरियंस है आपके पास कि गल्फ़ में हमें ज़्यादा घंटे काम करना पड़ता है, यहाँ पे वेदर बहुत हॉट है, वहाँ पे काम करने का एक टाइमिंग है और वहाँ पे क्लाइमेट बहुत अच्छा है, सैलरी पैकेज बहुत अच्छा है, आप इस तरीके से वहाँ पर बोल सकते हैं कि वहाँ का क्लाइमेट अच्छा है, थोड़ा ठंडा मुल्क है, वहाँ पे जो, अ, वर्किंग आवर है, वर्किंग आवर्स के हिसाब से काम हमको करना पड़ता है। ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको इंटरनेट पर भी मिल जाएगी। ठीक है, और आप कह सकते हो कि जैसे अगर आप गल्फ़ में काम कर रहे हो, यहाँ क्लाइमेट बहुत गर्म है, वहाँ पे ठंडा है, यहाँ पे सैलरी कम है, वहाँ सैलरी ज़्यादा है और वहाँ पे घंटों के हिसाब से काम होता है, गल्फ़ में हमें बहुत ज़्यादा घंटे काम करना पड़ता है, तो हमें वहाँ पे कंफर्ट है। तो इस तरीके से आप दो तीन बातें अपनी रख सकते हो। ठीक है दोस्तों, उसके आगे वो पूछ सकता है why do you choose this country या why do you choose Europe for work, यानी आपने इसी कंट्री को क्यों चुना या यूरोप को क्यों चुना और किसी कंट्री को क्यों नहीं चुना, ठीक है। और इसके साथ साथ वो ये भी पूछ सकता है how did you get to know about this vacancy, यानी आपने इसी कंट्री को क्यों चुना या आपको इस वैकेंसी के बारे में कहाँ से पता चला, आपने कैसे अप्लाई करा, ठीक है। तो आ सकते हो कि भाई यहाँ पे मेरी सैलरी इतनी थी तो मैं भी सर्च करता रहता था यूरोप पे कि कोई बेस्ट अपॉर्चुनिटी मेरे लिए कहीं पे मिल रही है नहीं मिल रही है। तो इसी दौरान सर्च करते हुए मुझे दो तीन वैकेंसी के बारे में पता चला और मैंने तीनों चारों में अप्लाई किया और मुझे यहाँ से रिस्पॉन्स मिल गया और मैं यहाँ पर आ गया, ठीक है। कि कंपनी वालों ने मेरे से कांटेक्ट किया, मेरा interview वगैरह लिया और फिर मैं आ गया। तो आप इस तरीके से कह सकते हो कि ऐसे करके मैं ये पहुँचा। क्योंकि दोस्तों ये जो सवाल है ना कि आपको कंपनी के बारे में कैसे पता चला या इस वैकेंसी के बारे में कैसे पता चला, ये जब मैं इधर लातविया में रीगा एयरपोर्ट पर आया तो मेरे से इमिग्रेशन ने ये सवाल पूछा कि आपको कंपनी के बारे में कैसे पता चला या इस वैकेंसी के बारे में कैसे पता चला। तो आप कह सकते हो कि मैं इंटरनेट पर अक्सर ढूंढता रहता हूँ कि कुछ बेस्ट अपॉर्चुनिटी मेरे लिए है, और मैंने देखा कि यूरोप में बहुत सारे ट्रकर्स की जो है वैकेंसी आई हुई थी। मैंने तीन चार कंपनी में अप्लाई करा और मेरे को जहाँ से पहले रिस्पॉन्स मिला मैंने वहाँ पे अप्लाई कर दिया। बस इतनी सी बात है। आप इसको हिंदी में भी बोल सकते हो, अगर इंग्लिश में तैयारी करके जाए तो और भी अच्छा है। उसके बाद आपसे पूछ सकता है before have you experience abroad, यानी आपके पास अब्रॉड का कोई एक्सपीरियंस है। अब जैसे हमारे भाई गल्फ में काम करते हैं ट्रकिंग का, तो वो कह सकते हैं कि भाई मेरे पास बहरीन का, सऊदी अरब का, दुबई का ट्रकिंग का एक्सपीरियंस है। I have four year experience as a trailer driver in this X Y Z transport, यानी अपनी ट्रांसपोर्ट का नाम लेके आप इस छोटी सी बात अपनी बता सकते हैं कि भैया इस कंपनी में मैंने इतने साल बहरीन में काम किया है, ठीक है, सऊदी में काम किया है, दुबई में काम किया है, जहाँ पर भी आपने काम किया है आप बता सकते हैं। उसके बाद वो पूछ सकता है what do you know about the company, what is your salary in your employment contract. जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ज़रूरी है। जब भी आपका एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट आपके पास आए, आपने उसमें सब कुछ पढ़ना है, कितने घंटे मैंने काम करना है, मेरी सैलरी क्या लगेगी, ठीक है, ये सब चीज़ें आपने पढ़नी है। जो आपका एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट आपके पास आया है, सेम वही इंफॉर्मेशन इमिग्रेशन के पास है। अगर आप वही सब चीज़ें बताओगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है ना। अब जैसे उसने पूछा है कि आपकी सैलरी कितनी है कॉन्ट्रैक्ट पे, अगर 800 लिखी है, 800 यूरो, तो आप 800 बताओ, 1200 है 1200 बताओ, 1100 है 1100 बताओ कि this is my monthly salary according to my employment contract. तो आप इस तरीके से बता सकते हो। अगला सवाल वो पूछ सकता है do you have some funds with you. कहने का क्या मतलब है कि आप अपने साथ कोई फंड ले जाओगे जब आप ट्रैवल करोगे, क्योंकि अभी तो आप सबमिशन के लिए आए हो, अभी तो कोई आपको कहेगा नहीं कि दिखाओ। तो आप उसको कह सकते हो कि हाँ मैं अपने साथ 800 यूरो कैरी करूँगा या 1000 यूरो कैरी करूँगा, 600 यूरो कैरी करूँगा।
ठीक है। तो आपका एजेंट या जब भी आप कंपनी से कन्वर्सेशन करोगे तो आपको बता देंगे कि आपके पास कम से कम इतने यूरो हों। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कम से कम हज़ार यूरो आप अपने साथ लेके जाएं कैश, क्योंकि वहाँ पर भी ज़रूरत पड़ती है पैसों की, ठीक है। तो आपने बता देना है कितने यूरो मैं कैरी करूँगा, चाहे वो आपके पास उस टाइम पे हो ना हो, लेकिन ट्रैवलिंग के टाइम पे होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद वो पूछ सकता है do you know that how many hours will you have to work per day, यानी आपको एक दिन में वहाँ पर कितना काम करना पड़ेगा आपको मालूम है। तो आप कह सकते हो according to my contract, employment contract, I have to work for इतने घंटे मुझे काम करना है। जैसे कि अगर ड्राइवर की बात करूँ, ड्राइवर को हफ्ते में छप्पन घंटे काम करना है और कंसिक्यूटिव वीक में नब्बे घंटे से कम काम करना होता है, ठीक है, ये आपके कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होता है। तो पर डे भी पूछेगा तो आप उसे वीकली बता सकते हो, वीकली मुझे छप्पन घंटे काम करना है और कंसिक्यूटिव वीक में नब्बे घंटे से कम करना है, ठीक है, ये आप उसको बता सकते हो। उसके बाद वो ये भी पूछ सकता है what is your job role in this company, इस इन दिस कम, इस कंपनी में जिसमें आप जा रहे हो इसमें आपका जॉब रोल क्या है। तो जो आपका ऑफर लेटर या कॉन्ट्रैक्ट आता है उस पर लिखा होता है हैवी ड्राइवर या लॉन्ग होल ड्राइवर, तो आपने वही बताना है कि मैं as a long haul driver इसमें जा रहा हूँ, ये मेरा जॉब रोल है, ठीक है ना। बस बिल्कुल सिंपल वे में और उतना ही जवाब देना है जितनी ज़रूरत है। तो ऐसे बहुत सारे और भी सवाल हैं, लेकिन ये वो सवाल हैं जो जितने भी मेरे ग्रुप में से, हमारे ग्रुप में से जितने भी भाई यूरोप गए हैं उन सबसे बातचीत करने के बाद मैंने ये सारे सवाल लिए हैं। अब अगला सवाल वो पूछ सकता है where will you stay in Europe, या where will you stay in, जो भी आप कंट्री में जा रहे हैं उस कंट्री का नाम लातविया, लुथेनिया, पोलैंड पूछ सकता है। तो मान लो आपकी कंपनी है पोलैंड में और उस उसका जो एड्रेस है उस शहर का नाम है एक्स वाई जेड मान के चलो, ठीक है ना। तो आप और कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होता है कि भैया इस बंदे को एकोमोडेशन कंपनी प्रोवाइड करेगी और यहाँ पे एड्रेस दिया होता है। तो आपने वही बताना है कि मुझे कंपनी के एकोमोडेशन में रहना है और वो यहाँ पर है, उस जगह का नाम लेना है, एक्स वाई जेड जो भी हो उसका नाम, वारसो हो या कोई भी हो, तो आपने उस जगह का नाम लेके बताना है कि कंपनी के एकोमोडेशन है, ये ज़रूर बोलना है कंपनी के एकोमोडेशन है और मैं यहाँ पे रह रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद वो पूछ सकता है have you been interviewed by the company, क्या आपका interview हुआ था, कंपनी ने आपका interview लिया था। देखो दोस्तों मैं आपको बताऊं, जब भी आप किसी कंपनी में अप्लाई करते हो आपका टेलीफोन पे दस पंद्रह मिनट का interview होता है, वो आपकी इंग्लिश वगैरह चेक करते हैं, आपका एक्सपीरियंस देखते हैं, उसके बाद ही वो किसी नतीजे पर पहुंचते हैं कि इसको बुलाना चाहिए या नहीं, उसके बाद ही आपको ऑफर लेटर इशू करते हैं। तो interview तो आपका हुआ होगा तो उसको मालूम है, तो आप कह सकते हो कि कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव के साथ मेरा interview हुआ था, कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव ने मेरे से दस पंद्रह मिनट बात करी, ठीक है, उसने मेरे मेरे बारे में, मैंने उसको अपने बारे में बताया और अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताया, ठीक है, दस मिनट मेरा interview हुआ। तो आप इस तरीके से उसको बता सकते हो, ठीक है। उसके बाद पूछ सकता है when did you get your heavy driving licence, अभी बात हो रही है कि आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है आपको कब मिला, तो आपने अपना पुराने से पुराना बताना है। अगर आपके पास इंडिया का ड्राइविंग लाइसेंस था है भी, आप फिर सऊदी अरब चले गए, दुबई चले गए, वहाँ पे दूसरा बना, तो आपने इंडिया के बारे में बताना है कि 2009 में मेरा बना था, 13 में बना था, 15 में बना था, तो आपने पुराने से पुराना का बताना है, क्योंकि आपने वो सारा रिकॉर्ड जो है कंपनी को दिया है, कंपनी ने जो है जो आपकी इमिग्रेशन है, इमिग्रेशन को दिया है, तो आपने सब कुछ वही बताना है जो जो आपने डॉक्यूमेंट दिए हैं। अगर आपने कोई इंडिया का आपके पास था नहीं, आपने सऊदी का दिया है, तो आपने सऊदी का बताना है। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से चलना है। और मैं थोड़ा सा यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन और दूंगा आपको। अगर आपके पास इंडिया का हैवी ड्राइविंग लाइसेंस है 2009 से पहले का तो तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं है, बाद का है 13, 14, 15, 18, 20, तो ये है कि 2009 से बाद वाले जो जितने भी लाइसेंस वाले हैं सबकी जो ट्रेनिंग है वो थोड़ी सी ज़्यादा चलती है, क्योंकि यहाँ पे आने के बाद हमारी एक ट्रेनिंग होती है कुछ हमारे डॉक्यूमेंट्स बनाने के लिए। वो मैं अगली वीडियो में बताऊंगा कि ड्राइविंग करने से पहले हमको क्या क्या डॉक्यूमेंट यहाँ बनाने पड़ते हैं। तो उन डॉक्यूमेंट्स के लिए ट्रेनिंग वगैरह होती है, उसके बाद जो हमको गाड़ी मिलती है, तो वो ट्रेनिंग है जो हमारे लाइसेंस पे भी डिपेंड करती है। अगर हमारा लाइसेंस पुराना है 2009 से पहले का इंडिया का, तो वो बहुत कम होती है। अगर 2009 के बाद का है तो थोड़ी सी ज़्यादा होती है। ठीक है, घबराने वाली कोई बात नहीं है, सिर्फ मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता था। ठीक है, इस तरीके के भाई कोई सवाल जो है वो पूछे जा सकते हैं आपसे। आपने सारी तैयारी करनी है, आप इंटरनेट गूगल की मदद भी ले सकते हैं और अपना एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट पढ़ सकते हैं। अगर आप किसी एजेंट के थ्रू आ रहे हैं तो वो भी आपकी हेल्प कर सकता है, उसको भी आप क्रॉस क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ठीक है ना दोस्तों, तो इस तरीके से सवाल पूछे जाते हैं Embassy में। बस एक दो सवाल पूछे जाते हैं और एक सवाल तो हर एक जगह पूछा जाएगा। जब आप Embassy में जाओगे, जब आप दिल्ली से चढ़ोगे या मुंबई से कहीं से भी चढ़ोगे वहाँ की इमिग्रेशन द्वारा, और जब आप यहाँ पे उतरोगे, जब आपकी इमिग्रेशन यहाँ पे होगी, यहाँ पे भी तीनों सवाल पूछेंगे, आप क्या करने आए हो? काम करने आए हैं बस, और क्या करने आए हैं। और ये भी पूछ लेते हैं कि आपको कोई लेने आएगा तो आप कह सकते हो कंपनी रिप्रेजेंटेटिव मेरे को लेने आएगा बाहर। और एक क्वेश्चन और पूछ सकते हैं कि आपको कैसे पता चला कि भाई इस कंपनी में वैकेंसी है, तो उसका भी मैंने बताया कि भैया आप बता देना कि भाई इंटरनेट के ऊपर मैं सर्च कर रहा था बेस्ट अपॉर्चुनिटी के लिए, क्योंकि मैं जहाँ पर काम कर रहा था वहाँ पे मेरी सैलरी जो है काफ़ी टाइम से ही थी, मैं भी आगे बढ़ना चाहता हूँ। तो मैं इंटरनेट पर ज़्यादा सर्चिंग करता था, मेरे को 3-4 वैकेंसी मिली और मेरे को जहाँ से पहले रिस्पॉन्स आया मैंने वहाँ अप्लाई कर दिया। तो इस तरीके से आप बता सकते हो। तो दोस्तों मेन मेन जो बात है यही है जो मैंने आपको बताई है। इसके अलावा और भी बहुत सारे क्वेश्चन हो सकते हैं, लेकिन मेन क्वेश्चन यही है। आपने थोड़ी सी अपनी इंग्लिश की तैयारी करके आनी है, क्योंकि यहाँ पे जो है इंग्लिश थोड़ी चाहिए ड्राइवर को, ठीक है ना। हर एक चीज़ यहाँ पे इंग्लिश में, आपकी सारी क्लासेस इंग्लिश में होगी, सब होगी, आपको इंग्लिश बोलनी आनी चाहिए। अब कोई पूछता है कि कितना पैसा लगता है या क्या है क्या नहीं, तो दोस्तों यहाँ पर भी आके हमारे कुछ खर्चे खर्चे होते हैं। सिर्फ एजेंट को पैसा देना और उधर से वीज़ा लगवा के आना नहीं, यहाँ पे भी हमारे बहुत सारे एडिशनल खर्चे होते हैं। लेकिन कई बार वो कंपनी पे डिपेंड करते हैं, कई बार कंपनी उसका पैसा देती है, कई बार कोई कंपनी नहीं देती, सारा हमको ही खर्च करना पड़ता है। तो आप इस तरीके से आएँ कि इस हिसाब से आएँ कि आपके पास कुछ एडिशनल मनी या कुछ एक्स्ट्रा आप अपने साथ लेके आएँ कि कल को यहाँ इमरजेंसी में आपको ज़रूरत पड़े तो आप उसको इस्तेमाल कर सकें। क्योंकि यहाँ पे हर एक यूरोपियन कंट्री का अलग अलग हिसाब है। कहीं पे गाड़ी पंद्रह दिन में मिल जाती है, कहीं पे महीना भी लगता है, कहीं पे डेढ़ महीना भी लगता है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर होती हैं। क्योंकि इससे पहले यहाँ पे इंडियन ड्राइवर्स इतने नहीं थे, अभी जब से यूक्रेन वार हुआ है उसके बाद से ही जो है वैकेंसी ज़्यादा आने लगी है। ये लोग प्रीफर करने लगे हैं कि हाँ चलो यार इंडियंस को भी बुला लेते हैं, नहीं तो यहाँ पे पहले उज़्बेकिस्तान और आपका यूक्रेन और आपका रशिया, इधर के ज़्यादा ड्राइवर काम करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो यार लाइक जरूर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अब ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आने वाली है भाई, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन ऑन पे कर लो। तो मिलते हैं एक अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ अगली वीडियो में। Till then bye bye.